नमस्कार। Congress की भारत जोड़ो यात्रा नौ दिन के ब्रेक पर है। इस नौ दिन के ब्रेक से पहले Rahul Gandhi के नेतृत्व में हो रही यह यात्रा नौ राज्यों से गुजरी है और लगभग तीन हज़ार किलोमीटर की दूरी तय कर चुकी है। Rahul Gandhi ने वैसे 2800 किलोमीटर कहा, लेकिन उससे कुछ ज़्यादा दूरी तय हो चुकी है और अब पाँच छह सौ किलोमीटर और चल के यात्रा का समापन होना है जम्मू कश्मीर में। तो उस समय अब ये समय आ गया है जब यात्रा नौ राज्यों से गुजर चुकी है और लगभग तीन हज़ार किलोमीटर की दूरी तय हो चुकी है। तो ये समय है इस बात का आकलन करने का कि इस यात्रा से Congress को और Rahul Gandhi को क्या हासिल हुआ। क्या Congress को लेकर के जो Congress की जो लगातार चुनावी हार हो रही है उसमें कुछ इससे सुधार होना है, या Rahul Gandhi की निजी छवि को लेकर के जो सवाल उठ रहे थे उन सवालों के जवाब इस यात्रा से मिल गए, या विचारधारा से Congress का जो विचलन बताया जा रहा था Congress फिर वापस विचारधारा की उस पटरी पर लौट आई है। विपक्षी पार्टियों की धारणा क्या Rahul Gandhi और Congress पार्टी के प्रति बदल गई है? क्या Congress मुक्त भारत की जो बात हो रही थी अब वो ऐसी बात नहीं हो सकती, अब ये मान लिया जाए कि देश Congress मुक्त नहीं होगा? इस तरह के कई सवाल हैं जो Rahul Gandhi की यात्रा के इस मुकाम पर जिन सवालों का जवाब तलाशना चाहिए। एक बड़ा सवाल तो यह भी है कि उनकी यात्रा दिल्ली पहुंचने से पहले कोरोना का संकट आ गया और तत्काल कोरोना का संकट और उसको लेकर के कोई प्रोटोकॉल जारी होता उससे पहले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने उनको एक चिट्ठी लिख दी Rahul Gandhi को और देश हित में यात्रा स्थगित करने तक की बात कह दी। हालांकि Congress ने कहा कि वो प्रोटोकॉल ले आए भारत सरकार और उसका पालन करेंगे Rahul Gandhi और Congress की यात्रा उसका पालन करते हुए आगे बढ़ेगी। ये उसके बाद खबर आई कि Rahul Gandhi ने कहा है कि वो यात्रा जारी रखेंगे, चाहे एक अकेले जाना पड़े या पांच आदमी के साथ जाना पड़े। ये बहुत सही बात है, अच्छी बात है, क्योंकि किसी भी यात्रा का, किसी भी यात्री का मंजिल पर पहुंचना सबसे अहम चीज होती है। तो उनकी मंजिल है जम्मू कश्मीर, श्रीनगर जाना है उनको तिरंगा लेकर के, तो उस मंजिल तक पहुंचना चाहिए, नहीं तो अधूरी यात्राओं का कोई मतलब नहीं होता है। अगर भारत सरकार जबरदस्ती रोक दे उनकी यात्रा तो वो अलग बात है। जिस तरह से लाल कृष्ण आडवाणी अयोध्या से अयोध्या तक की यात्रा लेकर के निकले थे, सोमनाथ से अयोध्या की यात्रा कर रहे थे, तो ये दोनों प्रतीक बहुत महत्वपूर्ण है। यात्रा में जब भी जो जहां से शुरू किया जाता है उस जगह का चुनाव और जहां पहुंचना होता है उस जगह का चुनाव प्रतीकात्मक रूप से काफी महत्व का होता है। तो, तो लालकृष्ण आडवाणी ने सोमनाथ से अयोध्या की यात्रा चुनी थी और उनकी यात्रा बीच में रोक दी गई थी क्योंकि बिहार में उस समय लालू यादव की सरकार थी और उन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया था।
अगर उस तरह से कोई बात होती है और राहुल गांधी की यात्रा सरकारी नियमों कानून के तहत या किसी तरह से जोर जबरदस्ती रोक दी जाती है, तब तो अलग बात है, अन्यथा उनको अपनी यात्रा पूरी करनी चाहिए है, क्योंकि यात्रा मंजिल पर पहुंचेगी तभी उसका मकसद पूरा होगा या आगे जो मकसद सोचा गया है वो मकसद हासिल होगा। इसलिए अगर राहुल गांधी ये सोच रहे हैं कि यात्रा में चाहे अकेले चलना पड़े या पांच लोगों के साथ चलना पड़े वो चलेंगे, तो ये अच्छी बात है। दिल्ली में नौ दिन के ब्रेक के दौरान भी जो उन्होंने Politics की है वो भी काफ़ी अच्छी है। वो सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों और महापुरुषों की समाधि पर गए और उसमें सबसे खास ये रही कि वो अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि पर भी गए। इसके अलावा उन्होंने विपक्षी पार्टियों को एक न्योता दिया कि वो उनकी यात्रा में शामिल हों। पहले वो फरीदाबाद में थे तभी उन्होंने ये न्योता दिया था और उस समय डीएमके को छोड़ करके कोई पार्टी उनकी यात्रा में शामिल नहीं हुई। डीएमके की तरफ से कनिमोझी जरूर गई थी फरीदाबाद, लेकिन जब उनकी यात्रा दिल्ली पहुंची तो एक भी पार्टी, दूसरी विपक्षी पार्टी का एक भी नेता उनकी यात्रा में शामिल होने नहीं आया। अब उन्होंने उत्तर प्रदेश के नेताओं को चिट्ठी लिखी है, क्योंकि जब वापस दिल्ली से तीन जनवरी को यात्रा शुरू होगी तो सबसे पहले गाजियाबाद जाएगी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश से होते हुए तब सोनीपत पहुंचेगी हरियाणा में, जो हरियाणा का दूसरा चरण होगा, और फिर वहां से पंजाब, उसके बाद जम्मू कश्मीर। तो उन्होंने चिट्ठी लिखी है उत्तर प्रदेश के समाजवादी पार्टी के नेताओं को, बहुजन समाज पार्टी के नेताओं को, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के नेता को, उन्होंने सबको आमंत्रित किया है। हालांकि अब ये खबर आ रही है कि अखिलेश यादव या मायावती या उनका कोई बड़ा नेता इसमें शामिल नहीं होगा, लेकिन शिवपाल यादव को भी न्योता भेजा गया है। हो सकता है शिवपाल यादव शामिल हो, हो सकता है राष्ट्रीय लोकदल की तरफ से जयंत चौधरी की जगह कोई उनका प्रतिनिधि शामिल हो। तो कुछ विपक्षी पार्टियां हो सकता है कि उत्तर प्रदेश में उनकी यात्रा में शामिल हो। उनकी बड़ी सहयोगियों में से राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यू का अभी तक प्रतिनिधित्व नहीं रहा है उनकी यात्रा में। तो यह भी हो सकता है कि जब यात्रा दिल्ली से निकले गाजियाबाद की तरफ प्रस्थान करे तो उन दोनों पार्टियों के भी नेता शामिल हों। तो एक तरह से विपक्षी एकता का एक प्रयास इस यात्रा के इस मुकाम पर उन्होंने शुरू किया है। अब सवाल है कि राहुल गांधी की इस यात्रा से क्या हासिल हुआ है तीन हज़ार किलोमीटर चलने के बाद। अब वो कह सकते हैं पहली नजर में तो जो दिख रहा है वो ये है कि राहुल गांधी चले तो बहुत हैं, लेकिन अभी पहुंचे कहीं नहीं है। जो पहुंचना कहते हैं, पहुंचना का मतलब वो सिर्फ फिजिकल सेंस में नहीं है, उस राजनीतिक हासिल के नजरिए से, निजी तौर पर उनके हासिल के नजरिए से, मतलब उनको क्या मिला इसके मतलब है कि पहुंचे कहां वो। तो वो कन्याकुमारी से चल के दिल्ली तो पहुंच गए हैं, लेकिन असल में दिल्ली पहुंचने की राह अभी बहुत मुश्किल है। और जो उन्होंने जो वो चले हैं और इस यात्रा से जो इतने दिनों में, चार महीने में जो जो माहौल बना है या जो आकलन है, जो विश्लेषण है, उसको तीन नजरिए से देखे देख सकते हैं। उसके तीन पहलू हैं जिन तीन पहलुओं से उसको देखा जा सकता है। पहला तो यह है कि निजी तौर पर राहुल गांधी को इससे क्या फायदा हुआ। दूसरा यह है कि विचारधारा के स्तर पर Congress पार्टी को इससे क्या लाभ हुआ, क्या बदलाव हुए। और तीसरा है कि राजनीतिक रूप से Congress को क्या हासिल हुआ या क्या हासिल होना है इस यात्रा से।
अगर निजी छवि के हिसाब से देखें तो ये कह सकते हैं कि Rahul Gandhi की छवि सुधरी है, उनको एक गंभीर राजनेता माना जाने लगा है। अभी उन्होंने कई बार वो अपनी यात्रा के दौरान कहा और दिल्ली में लाल किले से भाषण में भी उन्होंने कहा कि कि भारतीय जनता पार्टी ने हजारों करोड़ रुपए खर्च करके उनकी छवि बिगाड़ी है। मतलब उनकी छवि बिगाड़ने के लिए हजारों करोड़ रुपए खर्च किए गए। तो उनकी छवि बिगाड़ी गई, उनकी छवि बनाई गई एक एक लापरवाह गैर जिम्मेदार नेता की, जिसके लिए पप्पू शब्द गढ़ा गया कि एक गैर जिम्मेदार नेता की छवि गढ़ी गई, एक अप्रतिबद्ध नेता की जिसकी कोई प्रतिबद्धता नहीं हो, एक रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन की। उनके बारे में यह धारणा बनाई गई कि उनको जबरदस्ती, चूंकि वो इंटाइटल्ड हैं, एक परिवार के हैं, एक वंशवाद को का, का प्रतीक है, उनको जबरदस्ती राजनीति में उतार दिया गया है। वो खुद राजनीति करना नहीं चाहते हैं और न उनको राजनीति की समझ है। तो ये एक रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन की, नॉन कॉमिटल पॉलिटिशियन की, नॉन सीरियस पॉलिटिशियन की जो उनकी छवि थी, उसमें काफी हद तक सुधार हुआ है। वो एक सीरियस पॉलिटिशियन के तौर पर देखे जा रहे हैं। उनकी प्रतिबद्धता, उनके कमिटमेंट की भी बात हो रही है कि हाँ वो एक कमिटेड पॉलिटिशियन है, वो चल रहे हैं पैदल और लोगों से मिल रहे हैं। तीन हज़ार किलोमीटर पैदल चलना मामूली बात नहीं है। और उनको फिर एक कॉन्फिडेंस का वाला नेता भी माना जा रहा है कि अब उनमें एक आत्मविश्वास आ गया है कि वो राजनीति कर सके और फ्रंट से लीड कर सके Congress पार्टी को। तो ये निजी छवि के हिसाब से तो एक अच्छी चीज है जो दिख रही है। लेकिन अब सवाल है कि क्या उनके बारे में जिन लोगों ने जो धारणा बना रखी है, उनकी धारणा क्या बदल गई होगी? वैसे कितने लोग बदले, वैसे कितने लोगों का दिल जीता उन्होंने, वैसे कितने लोगों का दिमाग बदला उन्होंने जो उनको पप्पू मानते हैं या उनको एक नासमझ नेता मानते हैं, जो एक उनको गैर जिम्मेदार लापरवाह नेता मानते हैं, जो ये मानते हैं कि उनको जब भी छुट्टी का मौका मिलता है तो विदेश चले जाते हैं या काम छोड़ करके भी विदेश चले जाते हैं। ऐसे जो लोग हैं उसमें से कितने लोगों का दिल दिमाग बदला उन्होंने? अगर वैसे कुछ लोगों का दिल दिमाग उन्होंने बदला है तभी इस हासिल का कोई मतलब है, नहीं तो इस बात का कोई मतलब नहीं रह जाएगा कि जो लोग उनको पहले से पसंद करते हैं, जो Congress पार्टी को पसंद करते हैं, Congress पार्टी को वोट करते हैं, अगर वही लोग और उनको अच्छा नेता मानने लगे हैं तो उससे कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बदल जाएंगी। हालांकि हो सकता है इसका भी लॉन्ग टर्म में कभी कोई फायदा मिले, क्योंकि इस तरह की यात्राएं लंबे समय में पे करती हैं। जैसे जैसे Narendra Modi आज प्रधानमंत्री हैं, लेकिन BJP की दो बड़ी यात्राओं के कर्ता धर्ता वो रहे हैं। लाल कृष्ण आडवाणी की सोमनाथ से अयोध्या यात्रा के भी कर्ता धर्ता थे और मुरली मनोहर जोशी की श्रीनगर गई तिरंगा यात्रा के भी कर्ता धर्ता थे। तो उसके बहुत बाद जा करके उनको उसका उसका नतीजा मिला और उसका हासिल मिला, वो देश के प्रधानमंत्री हैं। तो हो सकता है कि लंबे समय में कुछ हो, लेकिन अभी कोई फायदा अगर होना है तो वो तभी होगा जब Rahul Gandhi अपनी इस यात्रा से, अपनी प्रतिबद्धता से, अपने सीरियसनेस से कुछ ऐसे लोगों का दिमाग बदले जो उनको अगंभीर राजनेता मानते हैं, जो उनको नासमझ मानते हैं, जो उनकी प्रतिबद्धता को लेकर के संदेह करते हैं। और वैसे कितने लोग हैं जिनका दिमाग दिल बदला है, उसकी परीक्षा अभी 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 उसका पता नहीं चल सकता है। वो जब चुनाव होंगे, नतीजे आएंगे, तब उसका पता चलेगा।
अब Congress पार्टी राहुल गांधी के साथ एक दिक्कत यह भी है कि वो सिर्फ निजी तौर पर उनको लेकर के जो धारणा बता, बन, बनाई गई है उसकी वजह से Congress को नुकसान है, ऐसा ऐसी बात भी नहीं है। उन, उनको Congress की जितनी विफलताएं हैं या कथित विफलताएं हैं, जो ये बार बार कहा जाता है कि सत्तर साल में Congress ने कुछ नहीं किया, तो उन सत्तर साल की में जो Congress जितने समय राज में रही है उसकी जो विफलताएं हैं उसका भी प्रतीक राहुल गांधी है, उसका भी प्रतिनिधित्व राहुल गांधी ही कर रहे हैं। जो लिगेसी है Congress की, जिसके बारे में ये ये धारणा बनाई गई है और बार बार प्रधानमंत्री से लेकर के सब बताते हैं कि क्या क्या कमियां रह गई Congress के राज में, क्या क्या ठीक नहीं हुआ जो अब ठीक किया जा रहा है। तो जितनी भी चीजें विपक्ष की नजर में या भारतीय जनता पार्टी की नजर में ठीक नहीं हुई पिछले सत्तर पचहत्तर साल में, उन सबके जिम्मेदार राहुल गांधी हैं। तो उन जिम्मेदारियों से मुक्त होना कोई आसान चीज नहीं और बहुत भारी बोझ है। अब जहां तक विचारधारा की बात है तो Congress की विचारधारा का एक विचलन रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि Congress ने जो अपनी जो उदार और लोकतांत्रिक और धर्मनिरपेक्ष विचारधारा है Congress ने उसको छोड़ दिया था। Congress बुनियादी रूप से मोटे तौर पर उसी धारणा, उसी विचारधारा पर काम करती रही थी। राहुल गांधी जब मंदिर जा रहे थे, मंदिरों में जा रहे थे और उनको जनेऊधारी ब्राह्मण बताया जा रहा था, तब भी ऐसा नहीं था कि Congress पार्टी दूसरे धर्मों के बारे में नफरत फैला रही थी। Congress अपनी विचारधारा पर ही थी। इसलिए जो लोग ये कह रहे हैं कि इस इस यात्रा से Congress विचारधारा के मामले में बहुत सशक्त हुई है, वो एक पूरी तरह से सही आकलन नहीं है, क्योंकि Congress विचारधारा से, Congress की जो विचारधारा है जो आज़ादी के बाद से चली आ रही है, जो ट्रेडिशनल उसकी जो आइडियोलॉजी है, उसी आइडियोलॉजी पर Congress थी। हाँ, ये जरूर है कि वो उस उस पर एम्फेसिस करके राहुल गांधी ने जो अपना उनका कोर वोट है उसको बिखरने से वो रोक सकते हैं, उस पर एम्फेसिस करके। वो पहले भी कहते थे कि देश में बहुत नफरत फैली है और उस नफरत को मिटा करके और मोहब्बत बढ़ाने की जरूरत है। अब इसके लिए उन्होंने एक जुमला गढ़ लिया है कि कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान सजा रहे हैं। हालांकि ये मोहब्बत की दुकान सजाना ये बड़ी अमूर्त सी चीज़ है, ये जिसकी बात हो रही है कोई ठोस प्रतीक नहीं है। राजनीति में कुछ चुनावी और राजनीतिक सफलता हासिल करने के लिए इस प्रतीक का इस्तेमाल नहीं हो सकता है। ये बड़ी एब्स्ट्रैक्ट सी चीज़ है। कुछ ठोस प्रतीक देने होंगे। चुनावी यात्राएं या राजनीतिक यात्राएं या सामाजिक यात्राएं जब होती हैं तो उसमें एक ठोस प्रतीक देना होता है, ठोस कोई मूर्त प्रतीक देना होता है। जिस तरह से लाल कृष्ण आडवाणी ने अयोध्या को चुना था, या श्रीनगर को चुना गया था लाल चौक पर तिरंगा फहराने को, या महात्मा गांधी ने नमक को चुना था, ये सारे सारे ठोस प्रतीक थे, मूर्त प्रतीक थे। एक अमूर्त सी बात कहना कि हम मोहब्बत फैलाएंगे और नफरत मिटाएंगे, ये एक बड़ी अमूर्त सी बात है और इससे कोई तात्कालिक राजनीतिक लाभ की संभावना नहीं दिख रही है। ये बहुत अमूर्त विचार है। और तीसरी आखिरी बात है कि राजनीतिक लाभ क्या हुआ। अभी तक, कम से कम अभी तक Congress को कोई राजनीतिक लाभ हासिल होता हुआ नहीं दिख रहा है। गुजरात में Congress पार्टी बहुत बुरी तरह से हारी जिस समय यात्रा चल रही थी, बुरी तरह से हारी गुजरात में। हिमाचल प्रदेश में जीत गई बहुत मामूली अंतर से, लेकिन न इस जीत में यात्रा का योगदान है, न उस हार में यात्रा का कोई योगदान है।
यात्रा का कोई असर इन चुनावी नतीजों पर नहीं हुआ। यहाँ तक कि जिस समय राहुल गांधी की यात्रा तेलंगाना से गुजर रही थी, उसी समय तेलंगाना में बाई इलेक्शन हुआ था मुनुगोडे सीट का, और Congress पार्टी तीसरे स्थान पर रही थी। बहुत बुरी तरह से Congress का उम्मीदवार हारा था। उस समय राहुल की यात्रा तेलंगाना से गुजर रही थी। तो इन यात्राओं से, इस यात्रा से, उनकी इस यात्रा से कम से कम अभी कोई राजनीतिक लाभ नहीं दिख रहा है। उल्टे ये जो कहा था BJP ने, उनको कहा था कि भारत जोड़ो से पहले उनको Congress जोड़ो यात्रा करनी चाहिए, तो वो Congress जोड़ो यात्रा भी नहीं हो पाई है, क्योंकि जैसे जैसे उनकी यात्रा आगे बढ़ी है वैसे वैसे पीछे राज्यों में उनके पार्टी के अंदर झगड़े बढ़ गए हैं और गुटबाजी और खेमेबंदी बढ़ तेज हो गई है। जैसे उन्होंने यात्रा शुरू की थी तमिलनाडु से और केरल गए थे, पहली जो पहला पड़ाव था तमिलनाडु के बाद वो केरल था, और अब केरल में ऐसा घमासान मचा हुआ है कि Congress अध्यक्ष का चुनाव लड़ने वाले शशि थरूर जब भी केरल जा रहे हैं और वो जहां जाना चाहते हैं, Congress संगठन की तरफ से यह मैसेज किया जाता है कि कोई कार्यकर्ता उनके कार्यक्रम में शामिल नहीं हो। एक तरह से उनका बाइकआउट किया जा रहा है Congress पार्टी में, कहा जा रहा है कि वो गुटबाजी कर रहे हैं। वो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के नेताओं से मिले जो Congress के सहयोगी है, इसके लिए भी उनके ऊपर आरोप लगाए गए। तो एक तरह से Congress बट गई केरल में। इसी तरह से कर्नाटक से राहुल गांधी की यात्रा निकली और सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार का झगड़ा तेज हो गया। सिद्धारमैया ने पांच या छह उम्मीदवारों की घोषणा कर दी अगले साल होने वाले चुनाव के लिए, जिसका विरोध करते हुए डी के शिवकुमार ने कहा कि वो कौन होते हैं उम्मीदवार अनाउंस करने वाले। अब ये अगर आप उसके आगे देखें, तेलंगाना जहां पहुंची थी यात्रा, तेलंगाना में Congress में घमासान मचा हुआ है। वहां की लगभग पूरी पार्टी Congress के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं रेवंत रेड्डी के खिलाफ खड़ी हो गई है। जो पूर्व अध्यक्ष हैं एन उत्तम कुमार रेड्डी या या बड़े Congress के बड़े दिग्गज नेता हनुमंत राव, इन सब लोगों ने विरोध किया है और रेवंत रेड्डी को हटाने की मांग कर रहे हैं। तो तेलंगाना में झगड़ा हो रहा है। जिस समय उनकी यात्रा राजस्थान पहुंचने वाली थी, उससे ठीक पहले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट का झगड़ा हो गया। बड़ी मुश्किल से Congress ने उन दोनों उनकी सुलह कराई। तो ये इस तरह से है कि ये Congress जोड़ो का भी काम नहीं हो पा रहा है इससे। Congress में जो पहले से जो फॉल्ट लाइंस हैं, जो लीडर्स के झगड़े हैं, वो भी नहीं खत्म हो रहा है। तो इसका इसका मतलब ये हुआ कि अभी ये यात्रा राहुल गांधी एक सुप्रीम लीडर जरूर बन रहे हैं, एक, एक नैतिक रूप से उनकी ताकत बढ़ रही है, लेकिन उनकी पॉलिटिकल अथॉरिटी नहीं बन रही है या पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी नहीं बढ़ रही है, या वो एक इलेक्टोरल असेट की तरह नहीं साबित हो रहे हैं Congress पार्टी के लिए। अगर Congress चुनाव जीते उनकी यात्रा से, तब वो तो तब वो इलेक्टोरल असेट साबित होंगे। पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी तब बनेगी जब उनके आह्वान पर तमाम विपक्षी पार्टियां साथ में आ जाएं और चुनाव के लिए, अगले चुनाव के लिए कोई कोई मजबूत गठबंधन बन जाए, वो कहें और सब बैठ करके उनकी बात मान लें। पार्टी के अंदर भी वो एक बार कहें और जो सारे झगड़े खत्म हो जाएं और एकदम सब आदमी लाइन हाजिर हो जाए, ये पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी जो होती है या पॉलिटिकल अथॉरिटी होती है वो अभी नहीं बन रही है और न इलेक्टोरल असेट के तौर पर वो इमर्ज कर रहे हैं। इसलिए इस यात्रा के आकलन, इस अभी तक का यात्रा का ये आकलन है। अब इसके आगे क्या होगा और आगे पाँच सात सौ किलोमीटर की और यात्रा पूरी करने के बाद इसका क्या नतीजा, क्या किस दिशा में ये जाएगा मामला, उसका आकलन बाद में करेंगे। लेकिन अभी ये स्थिति है कि निजी तौर पर कुछ फायदा हुआ है, वैचारिक तौर पर, विचारधारात्मक तौर पर पार्टी थोड़ी कंसोलिडेट हुई है और राजनीतिक हासिल अभी कुछ नहीं हो पाया है। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।